Hello student, welcome to NCERT classes by Rakesh Tembhare sir. आज हम बात करेंगे बच्चों class tenth sorry class ninth NCERT mathematics के चैप्टर नंबर टू polynomial, जिसको हम बहुपद कहते हैं, के exercise 2.5 के solution की। इसमें मैंने प्रीवियस वीडियो में पढ़ाया था आपको 2.5 के introduction को कि आप 2.5 को कैसे सॉल्व करेंगे। इसमें कुछ सरसमीकाएँ हमने देखा था, उन सरसमीकाओं पर आधारित कुछ क्वेश्चन बनने वाले हैं। तो चलिए क्वेश्चन आपकी वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे एक ही बात कहना चाहूँगा कि जो भी बच्चे नए जुड़े होंगे प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को इनेबल करें तथा ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें जिससे अन्य बच्चों का भी फ़ायदा हो। ठीक है, तो चलिए ज़्यादा समय न लेते हुए हम आपकी क्लास स्टार्ट करते हैं। तो देखिए यहाँ पर दिया गया है आपके exercise 2.4 की बात कर रहे हैं, सॉरी 2.5 की बात कर रहे हैं हम। तो 2.5 में ध्यान से देखिएगा, यहाँ पर वैल्यू दी गई है बेटा। पहला क्वेश्चन दिया गया है, पहले क्वेश्चन में कहता है उपयुक्त सरसमीकाओं को प्रयोग करके, यानी उपयुक्त सरसमीकाओं को नहीं आना चाहिए, यहाँ क्या आना चाहिए का, है ना, का प्रयोग करके निम्नलिखित गुणनफल ज्ञात कीजिए। ठीक है, तो हमें यहाँ पर सरसमीकाओं का उपयोग करके क्या करना है कि गुणनफल ज्ञात करना है निम्नलिखित का। जिसमें पहला क्वेश्चन दिया गया है x plus four into x plus ten, है ना। तो हमको इनका यूज़ करके क्या करना है कि इनकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है। क्लियर है, तो चलिए चालू करते हैं इसको के हल को। तो देखिए पहला क्वेश्चन गिवन है हमारे पास। देखिए फर्स्ट का, अगर मैं फर्स्ट की बात करूं तो ये फर्स्ट का फर्स्ट में दिया गया है x plus फोर, है ना, x plus four into x plus ten. ठीक है, तो देखिए x plus four into x plus ten, मैं ये इतना सारा बताने से पहले आपके पास यहाँ पर सबसे पहले मैं कुछ आपको सरसमीका बताना चाहूँगा कि आपको इस सरसमीकाओं को याद रखना है। अगर ये आपको सरसमीका याद रहेगी तो ही आप क्या कर सकते हैं, इन्हें हल कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए सरसमीकाओं को सबसे पहले देखते हैं। क्लियर है सभी को? तो चलिए सरसमीका बता दूं मैं आपको, सरसमीका देख लेते हैं पहले। इन सरसमीकाओं की हेल्प से ही ये क्वेश्चन बनने वाले हैं। तो देखिए आपको यहाँ पर याद रखनी है सरसमीकाएँ। ठीक है, तो मैं यहाँ राइट कर देता हूँ, इंक चलो चेंज कर देते हैं, यहाँ पर इंक ले लेते हैं हम अदर, आ, कौन सी इंक ले लें, वाइट, ग्रीन, ब्लैक, ब्लू, ठीक है, येलो। चलिए यहाँ पर हम सरसमीका ले रहे हैं, मैं इतने में सरसमीका लिख देता हूँ, याद रखिएगा। इधर देखिए सरसमीकाओं को देखिएगा तो पहली सरसमीका आपकी होती है a plus b of whole square is equal to a square plus two a b plus b square. दूसरी सरसमीका होती है a minus b of whole square is equal to a square minus two a b plus b square. तीसरी सरसमीका आप देखेंगे तो होती है बेटा a A plus B into A minus B is equal to A square minus B square. ये आपके पास तीन स्वरसमिकाएँ दी होती है। उसके बाद चौथी स्वरसमिका और एक ले लेते हैं हम चौथी स्वरसमिका में। तो यहाँ पर देखेंगे आप कि x plus A into x plus B, ठीक है, this equal to x square plus A plus B into x plus A B, ठीक है, ए बी। ये चौथी स्वरसमिका होती है। अगर आप पांचवी स्वरसमिका की बात करेंगे तो पांचवी स्वरसमिका आपकी हो जाएगी, देखिए पांचवी स्वरसमिका हम लिख देते हैं कि x plus y plus z का होल स्क्वायर। चलो यहाँ ए बी सी के रूप में एक्स वाई लिख ले लीजिए, ठीक है, कोई बात नहीं, है ना, आपको यहाँ पर एक्स वाई ले सकते हैं, ठीक है। अब क्या बोल देंगे कि इसका स्क्वायर इज इक्वल टू कितना होता है, ये होता है x square plus y square plus z square plus two x y plus two y z plus two z x, okay. उसके बाद आपकी सिक्स्थ वाली जो स्वरसमिका होती है, अब सिक्स स्वरसमिका देखेंगे तो सिक्स स्वरसमिका आपकी बहुत ही इजी सी होती है कि x plus y of whole cube is equal to x cube plus three x square y plus three x y square plus y cube, ठीक है। ये स्वरसमिका आपको याद रखनी पड़ेगी। उसके बाद नेक्स्ट चलते हैं हम, तो कौन सी हो जाएगी बेटा यहाँ पर सेवेंथ हो जाएगी x minus y of whole cube is equal to, ये होगा x cube minus three x square y plus three x y square minus ये हो जाएगा आपका वाई क्यूब, ठीक है। कितनी स्वरसमिका हो गई आपकी यहाँ पर, ये हो गई आपकी छः, सॉरी कितनी, सात स्वरसमिका हो गई। और लास्ट और आठवीं स्वरसमिका देख लीजिएगा, ये होगी आपकी आठवीं स्वरसमिका, वो होने वाली बेटा कि x cube plus y cube plus z cube minus three x y z is equal to, ये होगा आपका x plus y plus z into, ये हो जाएगा x square plus y square plus z square minus x y minus y z minus z x, okay. तो आपको ये आठ स्वरसमिका याद रखनी है, इन्हीं आठ स्वरसमिकाओं पर आपके क्वेश्चंस हल होने वाले हैं, ठीक है बच्चों। तो चलिए चालू करते हैं इसका पहला क्वेश्चन। तो पहले क्वेश्चन को हल करेंगे हम यहाँ पर, तो देख लीजिए पहले क्वेश्चन को कैसे हल करेंगे। देखो पहला क्वेश्चन दिया गया आपके पास x plus four into x plus ten, ठीक है। अब ये स्वरसमिका कौन सी अप्लाई होने वाली है यहाँ पर, स्वरसमिका नंबर तीन, देख लो तीन को, सॉरी तीन नहीं चार, देखो x plus A into x plus B दिख रहा है आपको, ए के वैल्यू दिख रही है आपको फोर, ये ए के जैसे दिख रहा है और ये बी के जैसे दिख रहा है। तो यहाँ पर बोल देंगे स्वरसमिका सर्व समिका कौन सी, x plus a into x plus b is equal to x square plus ये हो जाएगा a plus b into x plus क्या हो जाएगा ए बी, इस सर्वसमिका से, ठीक है। तो आप क्या करेंगे यहाँ पर, तो यहाँ पर बोल देंगे ये सर्वसमिका है, है ना, से। तब हम क्या बात करेंगे कि यहाँ पर वैल्यू रखो, चलो x की x हो जाएगा प्लस ए की जगह तो फोर है ना, और ये हो जाएगा x प्लस बी के जगह टेन है, चलो दिस इक्वल टू, चलो ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस ए के जगह फोर रखेंगे, बी के जगह टेन रखेंगे, एक्स प्लस ए के जगह फोर रखेंगे, बी के जगह टेन रखेंगे, मल्टीप्लाई है, ठीक है। दिस इक्वल टू ये हो जाएगा x square plus four plus ten कितना होगा बेटा फोर्टीन, और ये होगा x plus four into ten कितना होगा फोर्टी होगा, और यही आपका क्या होने वाला है, राइट आंसर होने वाला है, ठीक है। इसी प्रकार से हम सेकंड क्वेश्चन देख लेते हैं इसका, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन दिया गया है x plus eight minus ten, ठीक है, x plus eight into x minus ten दिया है। तो देखिए इसको कैसे सॉल्व करेंगे आप, इसको लिखेंगे यहाँ पर, ये हो जाएगा x minus sorry x plus eight into x minus ten, ये दिया हुआ है आपके पास, ठीक है। तो अब देखिए इसको कैसे सॉल्व करेंगे आप, तो यहाँ पर भी हल में क्या लिखेंगे, सर्वशमिका कौन सी बेटा, यही सर्वसमिका कौन सी से, तीस चौथी से, मतलब कि x प्लस ए और ये हो जाएगा x plus b this equal to ये होगा एक्स स्क्वायर प्लस ये हो जाएगा ए प्लस बी और ये हो जाएगा x प्लस ये हो जाएगा ए इंटू बी। चलिए देखिए ये हो जाएगा x प्लस एट, ये होगा आपका x minus ten this equal to. अब देखिए यहाँ पर मैं थोड़ा समझाना चाहूँगा आपको, यहाँ पर समझा दे रहा हूँ, देखिए इधर ये होगा कि x mine x mine plus minus ten write कर सकता हूँ मैं इस बात को, किस बात को राइट कर सकता हूँ बेटा, इस x माइनस टेन को ऐसे लिख सकते हैं x प्लस माइनस टेन, तभी तो प्लस आर माइनस माइनस हुआ होगा और ये टेन हुआ होगा, मतलब यहाँ पर b की वैल्यू देखिए अब कितनी दी गई है, माइनस टेन दी गई है, यही बात समझना था, ठीक है। तो हो जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस ए की वैल्यू एट, बी की वैल्यू माइनस टेन, तो प्लस और बी की वैल्यू माइनस टेन तो प्लस आर माइनस माइनस, ये हो जाएगा टेन और ये होगा आपका क्या होगा एक्स हो जाएगा, ठीक। ये अब देखिए ये प्लस के जगह प्लस होगा, ए की जगह तो एट होगा और बी की जगह माइनस टेन हो जाएगा, ठीक है। This equal to x square. अब देखो टेन में से एट ही देखो असमान चिन्ह है, बड़ी संख्या में छोटी संख्या घटा दो, बड़ी संख्या आगे का चिन्ह, तो ये माइनस ये होगा आपका टेन में से एट को आप सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ये हो जाएगा टू और ये हो जाएगा एक्स। और देखिए अब क्या करेंगे, आठ में दस का गुना करेंगे तो आठ धाम अस्सी बट ऋण अस्सी, ये इसका क्या होगा, राइट आंसर होगा। ठीक है, स्वर समीकरण आपके सामने लिखी हुई है। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है कि थ्री एक्स प्लस फोर और थ्री एक्स माइनस फाइव। अब जब अब इसको हल करेंगे तो इसका आंसर क्या होगा। ठीक है, बहुत ही ध्यान समझना, ज़्यादा कठिन नहीं है, ईजी होगा। ठीक है, पूरी सौ समीकरणों पर बेस्ड चलने वाले हैं हम, तो कैसे आप हल करेंगे उसको समझते चलिएगा ध्यान से। ठीक है, तो देखिए क्या कहता है यहाँ का है थर्ड क्वेश्चन में कि x यानी सॉरी थ्री एक्स है ना, क्या दिया हुआ है बेटा, three x plus four, three x plus four into three x minus five. चलिए अब वही स्वरसमीकरण लगाने वाले हैं, कौन सी बेटा, एक्स माइनस ए और ये हो जाएगा into sorry x plus a into x plus b is equal to x square plus क्या होगा a plus b into x plus ये क्या होगा ए बी। ठीक है, तो अभी इस स्वर समीकरणों की हेल्प से करेंगे हम, इसको हल करेंगे। ठीक है ना, तो कैसे हल करने वाले हैं ध्यान से देखिएगा। ठीक है, तो चलिए चालू करते हैं। अब देखो क्या काम करेंगे, x के जगह तो ये हो जाएगा थ्री एक्स प्लस ये a के जगह फोर, फिर x के जगह थ्री एक्स प्लस ये b के जगह सॉरी प्लस नहीं ये माइनस है। ठीक है, ये क्या है अपने पास माइनस है। एक मिनट इसको अपन रिअरेंज कर लेते हैं। ये क्या दिया गया है इंटू, अब देखिएगा ध्यान से। चलिए अब इंटू चलते हैं तो ये हो जाएगा three x minus five this equal to, चलिए अब देखो ना x तो सेम रहता है तो x ये भी सेम है, यहाँ पर फर्स्ट वैल्यू सेम है, तो इसको लिखेंगे three x of whole square plus a के जगह लिखेंगे आप फोर, बी के जगह लिखेंगे माइनस फाइव। ठीक है, और ये x फिर प्लस ये हो जाएगा फोर इंटू माइनस फाइव। ठीक है, दिस इक्वल टू क्या होगा बेटा, ये हो जाएगा तीन तीन नौ, नाइन एक्स स्क्वायर प्लस, देखो बड़ी संख्या के ऋण का चिन्ह है तो ये क्या हो जाएगा, प्लस के जगह क्या आने वाला है, ये प्लस नहीं लिखेंगे, यहाँ क्या आ जाएगा माइनस आ जाएगा, तो ये हो जाएगा एक्स, क्योंकि पाँच में से एक गया तो चार, पाँच में से चार गया तो एक बचता है। ठीक है, तो क्या हो जाएगा nine x square minus x और ये हो जाएगा माइनस पाँच चौ बीस, ये बीस हो जाएगा, ये आपका राइट आंसर होने वाला है। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर पर। तो क्वेश्चन नंबर फोर क्या होगा बेटा, देखिए क्वेश्चन नंबर फोर क्या दिया गया आपके पास, दिया y square plus three upon two और y square minus three upon two. Clear है, अब ध्यान से देखिएगा, बहुत ही ध्यान समझना है इस क्वेश्चन को, है ना, बहुत ही ध्यान समझना है इसको, क्वेश्चन को आप कैसे हल करेंगे। तो देखो ये वाई स्क्वायर है ना, तो देखिए y square plus three upon two और y square minus three upon two, इसके लिखेंगे ये हो जाएगा y square plus three upon two into y square minus three upon two, यही बात दिया गया है। देख लेते हैं पुनः एक बार हम, क्या दिया y square plus three upon two और y square minus three upon two, ठीक है। चलिए अब इस क्वेश्चन को हल करते हैं। तो आपने एक स्वरसमीका पढ़ा था बेटा, स्वरसमीका कौन सी पढ़ा था? वो पढ़ा था कि a plus b into a minus b this equal to a square minus b square, पढ़ा था ये बात। यहाँ पर ए की जगह दिया है वाई, ठीक है, तो हो जाएगा y square plus three upon two और ये हो जाएगा y square minus three upon two this equal to. अब जब ए के जगह आप देखेंगे, ध्यान से देखिए, ए के जगह आप क्या देख रहे हैं, वाई स्क्वायर है, और बी के जगह क्या दिख रहा है आपको, थ्री अपॉन टू दिख रहा है। तो यहाँ पर ए के जगह क्या लिखेंगे, यहाँ लिखेंगे वाई स्क्वायर लिखेंगे, पर ए का स्क्वायर था तो होल स्क्वायर माइनस हो जाएगा थ्री अपॉन टू का whole square this equal to ये हो जाएगा वाई पर। देखो ना, हमने एक फार्मूला पढ़े थे, मैं यहाँ लिख देता हूँ, चूंकि एक बात होती है, क्या बात होती है बेटा, कि a raise to the power n the whole raise to the power m it is equal a raise to the power m into n होता है। सो देखो y पर दो की घात, फिर पूरे पर दो की घात, दो दो नहीं चार, ठीक है, माइनस हो जाएगा तीन का वर्ग नौ और दो का वर्ग चार, ये आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर होने वाला है, ठीक है। तो बहुत इजी क्वेश्चन था, नहीं था ये भी ज़्यादा कठिन क्वेश्चन आपका नहीं था, ठीक है। तो चलिए आगे चलते हैं हम फिफ्थ क्वेश्चन की ओर। फिफ्थ क्वेश्चन देखिए इसका थ्री माइनस टू एक्स और ये कितना दिया थ्री प्लस टू एक्स, तो सेम इसी को इसको ऐसे ही हल करना है। चलिए देख लेते हैं, three minus two x three plus two x, देखो ये हो जाएगा आपका पांचवा थ्री माइनस टू एक्स और ये हो जाएगा थ्री प्लस टू एक्स। अब देखो इसको कैसे हल करेंगे, तो ये भी हो जाएगा ए माइनस बी और ये हो जाएगा ए प्लस बी जैसे, ठीक है, this equal to a square minus b square. So आप क्या करेंगे कि इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन मतलब कि हो जाएगा थ्री माइनस टू एक्स और हो जाएगा थ्री प्लस टू एक्स होगा, ठीक है, दिस इक्वल टू, अब देखो ए की जगह तो थ्री दिख रहा है ना आपको, तो ये थ्री का स्क्वायर माइनस बी की जगह क्या दिख रहा है आपको, ये दिख रहा है टू एक्स दिख रहा है का whole square, this equal to nine square मतलब कि तीन का वर्ग नौ, और उसके बाद देखिए ये माइनस दो का वर्ग चार और एक्स का एक्स स्क्वायर, ये इसका क्या होगा, राइट आंसर होगा, ठीक है। चलिए देखते हैं इसका अब next question, question number two, ठीक है। क्या होता है, सीधे सीधे गुना किए बिना निम्नलिखित गुणनफलों के मान ज्ञात कीजिए। सीधे गुना नहीं करना है आपको, जैसे 103 में 107 का गुना सीधे नहीं करना, इसको आप स्वरसमीकाओं के आधार पर बनाएंगे। तो चलिए मैं यहाँ पर आपको कोई भी, चलो पहला क्वेश्चन बता रहा हूँ और मैं हिंट कर दूंगा दूसरे तीसरे को, ठीक है। पहले पहले क्वेश्चन को समझो, 103 107 है, ठीक है, कितना है 103 है ना। तो ये दूसरे का देखिए पहला क्या है बेटा, 103 और ये गुना 107 है, तो क्या आप इसको ऐसा लिख सकते हैं 103 को 100 धन 3 और 107 को क्या लिख सकते हो, 100 धन 7 लिख सकते हो। अब ये स्वरसमी का बन गया x plus A into x plus B जैसे, तो यहाँ पर अप्लाई होगी x प्लस ए वाली स्वरसमी का a, और हो जाएगा x plus B is equal to x square plus A plus B into x plus A B. So I write now x square की वैल्यू हो जाएगी हंड्रेड, हंड्रेड का स्क्वायर प्लस ए की वैल्यू है बेटा थ्री, बी की वैल्यू है सेवन, और ये हो जाएगा एक्स, है ना। और एक्स की, एक्स की वैल्यू आप देखेंगे तो ये कितना है, हंड्रेड है, तो हंड्रेड लिख दिया, और ये प्लस ए इंटू बी मतलब कि थ्री इंटू कितना होगा, सेवन होगा, ठीक है। दिस इक्वल टू हंड्रेड का स्क्वायर हो जाएगा तो ये हो जाएगा सौ, हाँ इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार, दस हज़ार हो जाएगा प्लस, अब देखो तीन, अ, सात और तीन दस, और दस का गुना सौ में करेंगे आप तो एक हज़ार हो जाएगा ये। उसके बाद ये प्लस सात थ्री कितना हो जाएगा, इक्कीस हो जाएगा, ठीक है। दिस इक्वल टू जब आप इनको ऐड करेंगे तो ये हो जाएगा जीरो, है ना, कैसा हो जाएगा, ये हो जाएगा वन, ये होगा टू, कितना हो जाएगा वन टू, हम्म, फिर कितना होगा जीरो, फिर वन और फिर वन, ठीक है। ये इसका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है बच्चों। तो बहुत इजी क्वेश्चन था। इसके बाद मैं हिंट कर देता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चनों की। अब देखिए क्वेश्चन नंबर इसका, अ, सेकंड का कौन सा दिया गया है आपके पास, सेकंड, सेकंड के सेकंड को मैं हिंट कर रहा हूँ, ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। तो चलिए सेकंड के सेकंड को समझते हैं। क्या आप ये 95 है ना, ना क्या दिया गया आपके पास 95 गिवन है, तो क्या इस 95 को आप ऐसे लिख सकते हैं, कैसे लिखना है 95 को आप ऐसा लिखेंगे कि 100 माइनस फाइव राइट कर सकते हैं, और 96 को आप 100 माइनस फोर लिख सकते हैं, ठीक है। अब इसका मल्टीप्लिकेशन करना, ए की वैल्यू माइनस फाइव, बी की वैल्यू माइनस फोर, ठीक है। अब इसको सॉल्व करेंगे, नहीं बनेगा तो मुझसे पूछेंगे, यानी कि आप क्या कर लेंगे यहाँ पर कमेंट, कमेंट सेक्शन में कमेंट करेंगे कि सर नहीं बन रहा है, ठीक है, और बन जाएगा तो अच्छी बात है। चलिए मैं इसका थर्ड वाला क्वेश्चन आपको बता देता हूँ कि 104 गुना छियानवे है ना, कौन सा वाला बताऊंगा मैं आपको, थर्ड वाला कि 104 गुना छियानवे क्या होने वाला है, ठीक है। तो चलिए थर्ड की ओर, तो ये हो जाएगा 104 गुना छियानवे। चलो 104 को हम ऐसा लिख सकते हैं बेटा कि 100 धन 4, जबकि एक सौ छियानवे को हम लिख स-, ए, सॉरी, छियानवे को हम लिख सकते हैं 100 ऋण 4, ठीक है। अब ध्यान से देखो a प्लस बी और a माइनस बी जैसे दिख रहा है यहाँ पर, तो इसको लगाएंगे स्वरसमी का a plus b into a minus b, this equal to a square minus b square. So I write now a, a की वैल्यू कितनी है यहाँ पर 100 है, है ना, 100 प्लस अब देखो 4 हो जाएगा ये, और ये हो जाएगा 100 माइनस फोर, सो ये हो जाएगा 100 का स्क्वायर माइनस फोर का square this equal to hundred का स्क्वायर होगा टेन थाउजेंड, ठीक है, माइनस फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, ओके। अब देखो दोनों को एड करेंगे तो one zero zero one six, यही इसका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो ज़्यादा ये कठिन हमारा क्वेश्चन नहीं होने वाला है। सॉरी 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 एड कर दिया क्या मैंने, सॉरी क्या कर दिया, माइनस करेंगे ना यहाँ माइनस, तो जब आप इसमें से इसको घटाओगे तो ये कितना हो जाएगा आपका answer, nine nine eight six, sorry nine nine eight, हाँ फोर, नाइन नाइन एट फोर, क्योंकि देखो ना घटाएंगे जीरो में से छः नहीं जाता, इधर लेंगे तो ये दस, दस में छः गया तो चार, यहाँ बच गया नौ, नौ में से एक गया तो आठ, ठीक है, यहाँ बच गया नौ की नौ और ये नौ, ठीक है, चलो ठीक है, ये राइट आंसर है अपना। उसके बाद देखिए थर्ड क्वेश्चन के बाद, चलिए पहले के तीनों हो गए, अब तीसरे को देखते हैं। क्या कहता है, उपयुक्त सरसमीका का प्रयोग करके निम्नलिखित के गुणन खंडन कीजिए। यानी पहले हमको देखो गुणन खंडन दिए थे, गुणनफल निकाले थे पहले क्वेश्चन में, है ना, क्या दिए थे, गुणन खंडन दिए थे तो गुणनफल निकाले थे, अब गुणनफल दिए हैं तो गुणन खंडन निकालना है। चलिए इन क्वेश्चनों को आप समझेंगे अच्छे से, है ना, बहुत ही ईजी है। तो चलिए चलते हैं तीसरे के पहले क्वेश्चन पर। तो देखिए ये थर्ड का फर्स्ट क्वेश्चन है बेटा, कहता है कि nine x square plus six x y plus y square, ठीक है। अब जब आप इसको ऐसे दिया गया है तो आप इसको ऐसे भी राइट कर सकते थे, नाइन को लिख सकते थे थ्री एक्स ऑफ होल स्क्वायर लिख सकते हैं इसको, प्लस सिक्स एक्स वाई। अब सिक्स एक्स वाई है तो क्या आप इसको ऐसा लिख सकते हैं, टू है ना, टू इंटू थ्री एक्स और ये वाई लिख सकते हैं इसको, प्लस और ये हो जाएगा वाई का स्क्वायर। अब देखिए ध्यान से, मैंने इसको क्यों लिखा है ऐसा, क्योंकि मेरे को ना ये ऐसा दिख रहा है। देखो अब मैंने यहाँ पर नाइन एक्स स्क्वायर था तो इसको लिख दिया three x of full square, मतलब एक पहली वैल्यू तो मिल गई थ्री एक्स, ठीक है। फिर देखो तो इसको मैंने लिख दिया टू और इसको लिख दिया थ्री एक्स, देखो ना दो तिया छः और ये हो जाएगा एक्स और ये होगा वाई प्लस ये हो जाएगा वाई स्क्वायर। ये इसलिए भी लिखा हूँ क्योंकि मेरे को ये ऐसी स्वर समीकरण जैसे दिख रहा है। कैसे दिख रहा है ये स्वर समीकरण जैसे दिख रहा है बेटा मुझे कि a plus b of full square is equal to a का square plus two a b plus b का स्क्वायर। ऐसा देख लीजिए यहाँ पर ए की वैल्यू क्या है, थ्री एक्स है, टू के टू हो गया, फिर से देखो ए की वैल्यू थ्री एक्स और बी की वैल्यू वाई दिख गई और ये बी की वैल्यू वाई। तो आप इसको ऐसे लिख सकते हैं। यहाँ पर देखिए ये हो जाएगा three x of whole square plus two into three x into y plus y square. So इसको आप ऐसा लिख सकते हैं, ए की वैल्यू क्या दिख रही है आपको, ए की वैल्यू क्या दिख रही है, थ्री एक्स दिख रही है तो थ्री एक्स, और बी की वैल्यू क्या दिख रही है आपको, वाई है तो वाई ऑफ होल स्क्वायर। ये इसका क्या होगा, राइट आंसर होगा। मतलब इसको आप ऐसे लिखने वाले हैं, मतलब इसको कैसे लिखने वाले हैं कि x यानी three x plus y of whole square मिला ना, वाई ऑफ होल स्क्वायर मिला, इसका मतलब इसको आप ऐसे लिख सकते हैं कि three x plus y into three x plus y, okay.
ये मिला है। चलिए चलते हैं हम आगे बढ़ते हैं, देखिए नेक्स्ट टॉपिक की ओर या नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए फर्स्ट का, थर्ड का आप देखो, सेकंड और थर्ड क्वेश्चंस बहुत अच्छे हैं, समझना पड़ेगा आपको, है ना। तो देखिए क्वेश्चन नंबर फोर पर चलते हैं हम यहाँ के इसके, सॉरी थर्ड के सेकंड पे। तो थर्ड का सेकंड देखिए क्या दिया गया है, थर्ड का सेकंड देखते हैं, ठीक है। तो थर्ड का सेकंड हमारे पास दिया गया है four y square, four y square minus four y plus one, ठीक है। तो क्या आप इसको ऐसे लिख सकते हैं बेटा, two y of whole square minus, तो इसको आप बोल सकते हैं two into two y into one और ये प्लस वन का स्क्वायर बोल सकते हैं ऐसा। अब ध्यान से देखिएगा, बहुत ही ध्यान समझना। मैंने कहा इस फोर वाई स्क्वायर को लिखा टू वाई का होल स्क्वायर माइनस, इसको लिखा दो दूनी चार और ये वाई और ये इंटू वन तो मतलब वही रह जाएगा और ये प्लस वन का स्क्वायर। तो ये आपको ऐसा दिख रहा है, ये देखो इसको मैं ऐसा बोल सकता हूँ, ये ये जो टू टू वाई मिल गया तो मेरे को सरसमिका मिल गई, क्या मिला कि a square minus two a b plus b square is equal to a minus b of whole square वाली सरसमिका जैसे दिख रहा है। देखो ना, ए के जगह क्या दिख रहा है, two y of whole square दिख रहा है, बी टू के जगह टू, ए की वैल्यू तो टू वाई, बी की वैल्यू कुछ नहीं मतलब वन प्लस ये हो गया वन का स्क्वायर, दिस इक्वल टू, चलो ए के प्लेस में क्या है टू वाई है, बी के प्लेस में क्या है वन है, तो वन राइट किए और ये स्क्वायर, मतलब आप इसको लिख सकते हैं two y minus one into two y minus one, ये इसका क्या होगा आंसर होगा। क्या कठिन है, बहुत ईजी है बेटा, है ना, बहुत ईजी है, बहुत आसानी से समझेंगे आप इन क्वेश्चनों को। चलते हैं इसके थर्ड क्वेश्चन की ओर। थर्ड क्वेश्चन क्या दिया गया देखिए, ये दिया गया बेटा हमारे पास एक्स स्क्वायर है ना, x square minus y square upon hundred. चलिए इसके गुणन खंडन करेंगे तो कैसे होगा देखिए ध्यान से, क्या हम इसको ऐसा लिख सकते हैं x square minus y upon ten of whole square लिख सकते हैं। अब देखिए स्वरसमिका ऐसी दिख रही है हमको, कैसी दिख रही है, a square minus b square is equal to a minus b और ये हो जाएगा a plus b, yes no. देखो तो ए के जगह क्या है एक्स स्क्वायर एक्स है, बी के जगह क्या है वाई अपॉन टेन है। तो अब इसको ऐसे लिख सकते हैं ना, इसको क्या लिख सकते हैं, इसको लिखेंगे x minus y upon ten और इसको लिखेंगे x plus y upon ten और यही इसके गुणन खंडन होंगे। क्या कठिन है, बहुत इजी क्वेश्चन है बेटा, क्या है, बहुत ही इजी क्वेश्चन है आपके ये, आपको कठिन नहीं समझना है, ठीक है, आपको कठिन नहीं समझना है, बहुत इजी क्वेश्चन है, इनसे इजी कुछ नहीं हो सकता, ठीक है। चलिए चलते हैं इसके नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर फोर क्या कहता है, उपयुक्त सरसमिका का प्रयोग करके निम्नलिखित में से प्रत्येक का प्रसार कीजिए। हमको स्वरसमिकाओं का यूज करके इनका प्रसार करना है। अब प्रसार करना कठिन तो नहीं होगा, समझ तो आ गए आपको क्वेश्चन है, है ना। मैंने इसके introduction में भी इसको बहुत अच्छे से समझाया था, ठीक है। तो introduction की जो वीडियो की लिंक है मैं आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो चलिए क्वेश्चन नंबर फोर की ओर चलते हैं और क्वेश्चन नंबर फोर को समझते हैं, ठीक है।
तो चलिए क्वेश्चन नंबर फोर को समझते हैं। यहाँ पर कहता है पहला वाला क्वेश्चन है x plus two y plus four z, है ना, क्या दिया गया है, फोर्थ का फर्स्ट है बेटा, ये ये दिया गया आपके पास x plus two y plus four z of whole square, ठीक है। अब टू को अब जेड वाली कंडीशन आ गई, मतलब टू को ऐसा लिखूंगा मैं, टू को कैसा लिखने वाला हूँ, ऐसा लिखने वाला हूँ। देखिए ध्यान से, अब ध्यान से देखिए, आपको सरसमी का एक याद आ रही होगी कि x plus y plus z of whole square, ये फिर स्क्वायर इज इक्वल टू ये होगा x square plus y square plus z square plus क्या हो जाएगा twice x y plus twice y z plus twice z x. ये देख लीजिए स्वर समीकरण नंबर यहाँ पर ये स्वर समीकरण मिल गई आपको फिफ्थ वाली, क्लियर है। तो ये स्वर समीकरणों की हेल्प से बनाएंगे, ठीक है। तो चलिए, तो अब क्या हो जाएगा यहाँ पर x की वैल्यू क्या दी है बेटा हमारे पास, ये दी गई है x ही है, y की वैल्यू जबकि टू वाई है और z की वैल्यू क्या है, z फोर जेड है, फोर जेड है का square, this equal to x की वैल्यू रखो तो एक्स स्क्वायर है ना, प्लस ये हो जाएगा टू और ये हो जाएगा y ऑफ होल स्क्वायर, फिर क्या होगा प्लस ये होगा फोर फोर जेड है ना, फोर जेड स्क्वायर, फिर क्या होगा प्लस टू एक्स और y की वैल्यू क्या है टू वाई, फिर प्लस ये हो जाएगा टू, ये हो जाएगा two y into four z, फिर क्या हो जाएगा प्लस टू इंटू जेड की वैल्यू बेटा फोर जेड है और इंटू इंटू क्या दिख रहा है एक्स की वैल्यू एक्स है। चलो रखो सॉल्व कीजिए तो ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस ये हो जाएगा फोर वाई स्क्वायर, क्योंकि देखो दो का वर्ग चार और वाई स्क्वायर प्लस ये देखो फोर का स्क्वायर सिक्सटीन और जेड स्क्वायर प्लस क्या हो जाएगा टू का मल्टीप्लाई टू में करेंगे तो ये हो जाएगा टू टू जा फोर एक्स वाई प्लस टू टू जा फोर, फोर फोर जा सिक्सटीन वाई जेड, फिर प्लस टू फोर जा एट और ये हो जाएगा जेड एक्स, और यही क्या होगा आपका आंसर होगा। ठीक है, ज़्यादा कठिन नहीं है, बहुत इजी है। देखते हैं इसके सेकंड क्वेश्चन की ओर। सेकंड क्वेश्चन क्या दिया गया बेटा हमारे पास, सेकंड क्वेश्चन दिया गया है कि two x minus y plus z of whole square है ना, two x minus y plus z of whole square. तो ध्यान से देखिएगा इसको आप कैसे हल करेंगे, तो ये हो जाएगा आपका Two x minus y plus z और फुल स्क्वायर। तो देखो सर्वसम्य का यही वाली अप्लाई करेंगे हम यहाँ पर। तो ध्यान से देखिए इज इक्वल टू एक्स की वैल्यू क्या दिख रही है आपको, ये दिख रहा है टू एक्स, तो टू एक्स स्क्वायर होगा ये। फिर क्या होगा प्लस वाई की वैल्यू क्या दिख रही है बेटा, वाई ही दिख रही है आपको, तो माइनस वाई दिख रही है, लेकिन देखो माइनस वाई चिन्ह से क्या होगा minus y of whole square plus z की वैल्यू क्या दिख रही है बेटा आपको, तो ये हो गया जेड, तो जेड का स्क्वायर, फिर ये हो जाएगा प्लस ये टू एक्स की वैल्यू तो टू एक्स है जबकि वाई की वैल्यू माइनस वाई है, ठीक है। फिर क्या होगा प्लस टू, फिर वाई की वैल्यू माइनस वाई है और जेड की वैल्यू तो बेटा जेड ही है, रहने दीजिए, फिर प्लस फिर टू के टू, फिर जेड की वैल्यू जेड है और एक्स की वैल्यू टू एक्स है, ठीक है। तो दिस इक्वल टू ये हो जाएगा फोर एक्स स्क्वायर, फिर देखो माइनस वाई का स्क्वायर मतलब प्लस वाई हो जाएगा, प्लस वाई स्क्वायर होगा, फिर प्लस जेड स्क्वायर, फिर ये हो जाएगा माइनस है तो प्लस आर माइनस माइनस दो दूनी चार, चार एक्स वाई, फिर हो जाएगा प्लस आर माइनस माइनस तो हो जाएगा टू वाई जेड, फिर क्या होगा ये प्लस में है तो ये होगा प्लस दो दूनी चार तो फोर जेड एक्स, और ये क्या होगा इसका राइट आंसर होगा। इसी प्रकार से इसका थर्ड देखते हैं हम। थर्ड क्वेश्चन क्या दिया गया है, तो थर्ड क्वेश्चन आपके पास ये दिया गया है, फोर्थ फिफ्थ। अब इसको आप बना के देखिएगा, मैं इसका आपको कौन सा बताने जा रहा हूँ, सिक्स वाला क्वेश्चन। कौन सा वाला, सिक्स वाला। तो सिक्स वाले क्वेश्चन को बहुत ध्यान से देखिएगा, और नहीं बनेंगे तो आप मुझे बोल देंगे, है ना, कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे। तो हो जाएगा वन अपॉन फोर, देखिए one upon four a minus one upon two b और ये plus one of whole square है कि क्यूब है, देखिए ध्यान से एक बार, होल स्क्वायर है, होल स्क्वायर, तो ये हो जाएगा whole square. This equal to ये होगा आपका सर्वसम्य का सेम यही अप्लाई करेंगे तो देखिए एक्स के जगह तो वन अपॉन फोर ए, मतलब मैं इसको बोल सकता हूँ तो ए अपॉन फोर बोल सकता हूँ, ए अपॉन फोर का स्क्वायर, ठीक है। फिर प्लस ये होगा वाई के जगह क्या है, minus b upon two of whole square, फिर प्लस वाई जेड की जगह क्या है तो वन का स्क्वायर प्लस ये हो गया टू, एक्स की वैल्यू क्या है बेटा ए अपॉन फोर है, बी की वैल्यू क्या है, सॉरी वाई की वैल्यू क्या है माइनस बी अपॉन टू है, फिर टू हो गया। फिर आप देखेंगे तो यहाँ वाई की वैल्यू बी अपॉन टू है और जेड की वैल्यू तो वन ही है तो वन ही रहने दो, फिर प्लस टू इंटू जेड की वैल्यू वन इंटू एक्स की देखिए तो ये हो जाएगा ए अपॉन फोर है। चलिए दिस इक्वल टू ये होगा बेटा ए अपॉन फोर का होल स्क्वायर का मतलब होता है ए स्क्वायर अपॉन सिक्सटीन, फिर होगा प्लस, देखो माइनस भी है, सम संख्या की घात है मतलब प्लस होने वाला है, तो जाएगा बी स्क्वायर अपॉन फोर, फिर प्लस वन, फिर प्लस, सॉरी प्लस और माइनस माइनस, क्या हो जाएगा, प्लस और माइनस क्या होने वाला बेटा, ये माइनस होगा, प्लस और माइनस क्या होगा, ये माइनस होगा, ठीक है। इसको क्लीन करना पड़ेगा माइनस को, ओनली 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 हट नहीं रहा है, चलो ठीक है कोई बात नहीं। इसको अब क्या कर दे रहे हैं हम, यहाँ माइनस कर रहे हैं, क्या कर दे रहे हैं, ये माइनस है। अब देखिए ये हो जाएगा, देखो ये टू से ये टू कैंसिल हो गया, देखो ये टू से ये टू कैंसिल हो गया, मतलब आपका आ गया minus A B upon four. फिर देखो ये भी माइनस में आएगा, ये टू से टू कैंसिल हो गया तो ये हो जाएगा आपका ओनली बी, फिर क्या हो गया, फिर आएगा ये प्लस, और देखो ये टू से ये फोर टू टाइम कैंसिल तो ए अपॉन टू, और यही इसका क्या होगा, राइट आंसर होगा। क्रम आगे पीछे हो सकते हैं बट क्वेश्चंस ऐसे ही बनेंगे आपके, ठीक है। तो बहुत ही इजी क्वेश्चंस हैं, आपको बहुत ही ध्यान से इनको बनाना होगा, ठीक है। तो आज बहुत क्वेश्चन हो गए हैं, इसके बाद हम नेक्स्ट वीडियो में इसके आगे के क्वेश्चन देखेंगे। वीडियो अगर आपको पसंद आए, मैथ समझ में आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को इनेबल कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट कीजिए कि आपको वीडियो पसंद आ रही है या नहीं। Thank you.